ग्रेह मंत्राले की तरफ से अपडेट आपके लिए ये है राज सरकारों ने लॉकडाउन को लागू करने के लिए अपने प्रयास बढ़ा दिये है जहां भी लॉकडाउन का उलंगन हो रहा है वहाँ वे उचत कारवाही कर रहे है आवश्यक खादे सामगरी जैसे गेहूं, चावल, डाले एवं दूद की आपूर्ती की स्थिती संतोष जनक है और इनकी उपलब्धता को निरंतर मॉनिटर किया जा रहा है जैसा कि आप सबको पता है, मानिय प्रधान मंत्री जी ने 14 अप्रेल 2020 को राश्टर को संबोधित करते हुए 3 मई 2020 तक लॉकडाउन बढ़ाने की घोशना की थी, जिसके अनुपालन में कल ग्रिह मंत्राले द्वारा विस्तृत दिशा निर्देश जारी किये गए हैं ग्रिह मंत्राले ने सभी राजियों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिख कर इन दिशा निर्देशों को ग्राउंड लेवल पर क्रियानवित करवाने तथा आम जनता के लाप के लिए इनके व्यापक प्रचार पर जोर दिया है लॉक्डाउन के अंतरगत 3 मई 2020 तक संपूर्ण देश में हवाई, रेल और सडक मार्क से यात्रियों का आवागमन बंद रहेगा टाक्सी, ओटो रिक्षा और साइकल रिक्षा सहित, काब अग्रिगेटर्स की सेवाई प्रतिबंधित रहेंगी सभी शैक्षिक एवं संबंधित संस्थान बंद रहेंगे सभी सिनमा हॉल्स, मॉल्स, शौपिंग कॉंपलेक्स, जिमनेजियम, स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स तथा इसी प्रकार के स्थान बंद रहेंगे सभी सामाजिक, राजनेतिक, खेल, मनोरंजन, शैक्षिनिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, समारो और अन्य सभाओं के आयोजन पर रोक रहेंगी सभी धार्मिक स्थल, पूजा स्थल, धार्मिक समागम जनता के लिए बंद रहेंगे जो शेत्र होट स्पोट्स या कंटेन्मेंट जोन नहीं हैं, वहाँ पर 20 अप्रेल से कुछ चुनिंदा गतिविध्यों की अनुमती दी जा सकेगी बशर्ते कि वहाँ पर मौजूदा दिशा निर्देशों एवं सोशल डिस्टिंसिंग का कडाई से अनुपालन किया जा रहा हो इन चुनिंदा गतिविध्यों को अनुमती देने का उद्देश यह सुनिश्चत करना है कि क्रिशी और संबंधित गतिविध्यां पूर्ण रूप से कार्यात्मक रहें, ग्रामीन अर्थ व्यवस्था अधिक्तम दक्षता से कारे करें इत्यादी ग्रेह मंत्राले द्वारा विस्तर दिशा निर्देश हमारी वेबसाइट पर उपलब्ध हैं मैं आपके माध्यम से एक बार फिर लोग हित में लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए कुछ नियमों का सार्वजनिक स्थानों पर और कारे स्थलों पर कडाई से अनुपालन करने पर जोर देना चाहूंगी अनिवारे रूप से सभी सार्वजनिक और कारे स्थलों पर फेस मास्क पहना जाए सोशल डिस्टंसिंग का पालन किया जाए पात से अधिक लोग सार्वजनिक स्थानों पर एकत्र ना हो सार्वजनिक स्थानों पर थूके नहीं शराब, गुटका, तंबाकु की बिक्री को सक्ती से प्रतबंधित किया जाए कार्य स्थलों पर टेंपरिचर स्क्रीनिंग की जाए और सानिटाइजर्स का प्रयोग किया जाए बुजर्ग और रोग ग्रस्ट व्यक्ति तथा छोटे बच्चों के माता पिता को घर से कार्य करने के लिए प्रोचसाहित किया जाए नजी और सार्वजनिक दोनों शेत्रों के सभी कर्मचारियों के लिए आरोग ये सेत्व के प्रयोग को बढ़ावा और दिया जाए आप से अनुरोध है कि सभी राष्ट्य निर्देश और S.O.P.s जो हमारे दिशा निर्देशों के साथ सनलग्द है उनको ध्यान से पढ़ें उनके बारे में जानकारी बढ़ाएं और उनका पूंट तया पालन करें धन्यवाद Ministry of Health की तरफ से कल मानिय स्वास्थय मंत्री और स्वास्थय राजे मंत्री ने भारत में COVID-19 के containment measures को लेकर Health Functionaries और साथ में World Health Organization के Field Officers के साथ एक Video Conference की थी जिसमें Micro Plans for Cluster और Outbreak Containment के development के लिए जिला स्तर पर WHO अधिकारियों के साथ Technical Coordination किया जाए उस पर विस्तरच चर्चा हुई साथ ही स्वास्थय मंत्रा ले WHO की National Polio Surveillance Network Team की Services को यूटलाइज करते हुए हमारी Ongoing Surveillance को कैसे स्टेंदन किया जाए उस पर भी एक Action Plan बनाया गया माने स्वास्थय मंत्री ने Confederation of Indian Industry द्वारा Organized Interaction में Indian Industry Leaders के साथ भी बातचीत की जहां उन्होंने PM Care Fund में योगदान देने के लिए Indian Industry को धन्यवाद दिया साथ ही माने मंत्री जी ने उन्हें Assurance दिया कि सरकार उनके सामने वादेंवाली कठिनाईयों से अवगत है और Economy के Revival के लिए की जारे Measures के द्वारा उनके Concerns को एड्रेस भी किया इसके अलावा उन्हें COVID के समय में Health Care में Make in India के अवसरों का Best Use करने के लिए एंकरेज किया ताकि देश Critical Health Care Equipment Provision में ज्यादा Resilient और आत्म निर्बर हो सके स्वास्ते मंत्राले ने Lockdown के डौरान Safe Drinking Water Practices के लिए एक Advise भी कल जारी की है जिसके तहत Public Health Department को Release Camps पर विशेज ध्यान देने और समाज के Vulnerable Sections के लिए पानी की सप्लाई बढ़ाने की सलह दी गई है Chlorine Tablets, Bleaching Powder और Hypocloride Solution के Appropriate Use के Advise भी दी गई है स्वास्ते मंत्राले ने सभी States और Union Territories को COVID-19 के Outbreak के दौरान Essential Services Health Services की Delivery पर एक Detailed Guidelines को भी इशू किया है जिसके तहत इन सेवाओं में जैसे की Maternal or Child Health Services Prevention and Management of Communicable Health Diseases Treatment of Chronic Illnesses शामिल है ताकि उनके Complications को Avoid किया जा सके और Emergencies को Address किया जा सके Health Care Workers को इन सब बिमारियों के बारे में कारे करते हुए Safety Ensure करा जाए उसके बारे में रिक्वेस्ट की गई है COVID Dedicated Facilities के अलावा Remaining Facilities ऐसी सेवाई प्रदान करती रहेंगी Not-for-profit और Private Sector को भी ऐसे कारे में इंडॉल किया जाए उसके लिए State Government से कहा गया है Overcrowding को रोकने के लिए Telehealth Services को Promote करना चाहिए साथ ही Lockdown या Restrictions के पीरेट के दौरान Immunization और Anti-Natal Care जैसी सेवाई को Reorganize किया जाए और इस तरह की सवाई को कोई एक दिन फिक्स करके Provide किया जाए ये Services देते समय भी Physical Distancing और Required Infection Prevention Protocol को Follow करना चाहिए Pregnant Women Children with Malnutrition TB Leprosy HIV, Viral Hepatitis Pulmonary Diseases या Dialysis जैसी जितनी भी सेवाई है उनको हमारे Sub Health Center और Health and Wellness Center के Primary Health Care Team उनको Monitor करे और उनके द्वारा हम ये Services प्रोवाइड करें उसके लिए आदेश जारी किये गए हैं साथ ही Bulk Drugs की Availability और Production को बढ़ाने के लिए Ministry of Environment ने एक Environment Impact Assessment Notification में Amendment किया है जिसके तहट जो भी Project या Activities Bulk Drugs और Intermediaries से रिलेटेड हैं उनका Re-Categorization करते हुए Category A से Category B2 में डाला गया है जिसके तहट उनका Appraisal National Level पर लाए बिना State Level पर तुरित गती से किया जा सकता है इसके द्वारा भारास सरकार जो चाहती है कि Important Medicines और Drugs की Availability भढ़े और यह Amendment 30 से जिन्होंने भी कोई भी Proposal दिया है उस पर लागू होगा आज State Regulatory Bodies इस Category के तहट 100 से अधिक Proposal की समीशा कर रही है जो Decision Making के डिफरेंट लेवल पर है अब तक Total 1,489 People have recovered और अगर हम देखें तो एक दिन के अंदर 183 लोग recover हुए है भारत में Confirm Cases की संख्या में Total 941 Numbers का Increase नोट किया गया है और Total Positive Cases 12,380 हैं अब तक Total Reported Desks 414 है जिसमें से 37 deaths have been reported in last one day मैं आप लोगी दृष्टी में लाना चाहूँगा हमारी इस लड़ाई में हमारे इस efforts में अभी तक भी field level पर किये हुए action के तहत 325 ऐसे जिले हैं जहां पर कोई भी case नहीं आया है हमारी case fatality rate अगर 3.3% है तो हमारी percentage जो people who have recovered so far is around 12.02% साथ ही field level पर जो कुछ ऐसे जिले जहां पर इससे पहले cases आये थे लेकिन field action के द्वारा उनको control और उनको containment से संबंदी जो काम हुआ है उसके तहर माही इन पुडिचेरी एक वह जिला है जहां पर पिछले 28 दिनों से कोई further positive case नहीं आया है इसके साथ ही 27 ऐसे जिले हैं उन 17 राज्यों में जहां पर पिछले 14 दिनों से कोई positive case नहीं आया है जिसमें है कि पटना बिहार से नादिया वेस्ट बेंगौल से परताबगर राजेस्थान से गिर सोमनाथ पोरबंदर गुजरास से भद्रादरी कोथा गुडम तिलंगाना से साउध गुवा गुवा से उत्राखंट से पौडी गडवाल पीली भीत इन यूपी राज़ारी इन जम्मू काश्मीर वेस्ट इंफॉल इन मनिपुर बिलासपुर दुर्ग राजनंद गाउं राइपुर में पुडी चेरी में जैसे मैं बता चुका हूँ माहिब एजवाल वेस्ट जो है मिजोरम में देवनगिरी, कोडगू, तुंकूर उड़िपी और बिलारी, करनाटका में वाइनाड, कोटेयम केरला में, SBS नगर पंजाब में, हर्याना में पानिपत और मध्यप्रदेश में श्यवपुरी, मैं आप सबसे यह request करना चाहूँगा, कि field level पर जो containment का यह plan of action implement हो रहा है, उसके result हमें दिखने लगे हैं, lockdown, social distancing और containment measures के इस combined effort से, अगर हम लोग इसी तरीके से इस सतत प्रयास में लग रहेंगे तो हमें सफलता जरूर मिलेगी, धन्यवाद ICMR cities के अंदर पाए जाते हैं देश बर में, यह जो capacity का बार-बार issue आता है, अभी आप में देखा कि 26,331 वो network में से हुए हैं, हम अगर 9 घंटा काम करते हैं, जैसे एक shift में करते हैं, तो हमारी अभी जो lab की capacity है, वो 42,418 है, और अगर हम उसको बढ़ा के दो shift में कर दें, तो 78,227 लोगों की test हम हर दिन कर सकते हैं, दूसरी बात जो बार-बार पूछ रहे थे सब, rapid test kits आये क्या, दो किसम के rapid test kits आज आ चुके हैं, एक lives on करके company का है, एक one flow करके company का है, यह जो test kits हैं, इनकी संख्या lives on के 2,00,00 और one flow की 3,00,00 है, इन दोनों kit में थोड़ा सा फरक है, फरक यह है कि lives on का जो kit है, lives on का kit और one flow के kit में, आईजी जी और आईजी अम, दो अलग bands आते हैं क्या, एक इसमें दोनों band एक साथ होते हैं, जिसके बारे में हम थोड़ी चर्चा करके देखें, इन दोनों kits की sensitivity 80% से जादा है, और specificity भी तकरीबन 84% से उपर ही है, तो जिस ढंग से इनका जो claim है, कि यह test अच्छे हैं, शायद उसका पहला इस्तमाल होगा, और हमको खुद को भी उसके बारे में, field conditions में का यह serologic kits हैं, अब जब हम serologic kits बोलते हैं, जो antibody देखने के kits, जिसको हम अभी rapid kit करके जादा जानते हैं, वो kits के बारे में हमको थोड़ा समझना पड़ेगा, मेरे शरीर में अगर विशाणू गया, तो मुझे क्या दिखेगा, सबसे पहले, मेरे nasal swab या oral pharyngeal swab, जहां से swab जो हम लेते हैं, उसमें विशाणू नजर आएगा, मैं अगर और आठ दिन रुकूं, आठ दिन के बाद में, मुझे क्या दिखाई देगा, कि जैसे मुझे लक्षन आना शुरू हो जाएगे, उन विशाणू की संख्या, ये मेरे गले में या नाक में रहे, वो सबसे जादा होती है, जब लक्षन आते हैं जब, उसके बाद में ये गिरना शुरू हो जाती है, अब उस वक्त अंटिबॉडी को क्या होगा, अब थोड़ा अंटिबॉडी के बारे में हम समझ लें, यानि वो क्लारिटी हमको लोगों तक पहुंचाने आएगी, मेरे शरीर में अगर कोई विशाणू गया, तो वो विशाणू को लड़ने के लिए, मेरा शरीर कुछ शस्त्र तयार करता है, जिनको हम सैंटिफिक भाषा में एंटिबॉडी बोलते हैं, यह एंटिबॉडी जो होती है, जैसे अगर मुईने बताना है, समझो इस किसम का विशाणू है, तो एंटिबॉडी इससे एग्जैक्ली उल्टी होती है, वो इस किसम की रहेगी और उसको चिपक जाएगी, तो वो विशाणू नाकाम हो जाएगा, अब हमको एक समझना है, इनमें टाइब्स होते हैं, सबसे पहली अंटिबॉडी जो आती है, वो IgM किसम के अंटिबॉडी आती है, यह जो IgM किसम की जो अंटिबॉडी होती है, यह जादा दिन रुकती नहीं, थोड़े दिन के बाद में चले जाना अपेक्षित रहता है IgM antibody जैसे आती है तो हमको पता चलता है कि ये infection recent है ऐसे में लगा है जब IgG antibody आएगी तो मुझे ये पता चलेगा कि मेरी प्रतिकार शक्ती अच्छी हो रही है इसका माइना सिर्फ IgG अगर मुझे दिखा और IgM नहीं दिखा तो मैं ये समझ सकता हूँ ये पुराना infection है अब इतना मैंने क्यों बताया उसके दो कारण है जब हम rapid antibody test करेंगे तो ये rapid antibody test early diagnosis के लिए नहीं है ये लोगों ने समझना बहुत ज़रूरी है early diagnosis को क्यों नहीं है कि हमने 10 दिन होने के बाद में या almost 2 हपते होने के बाद में समझो मैंने antibody test की तो 80 प्रतिशत लोगों में ही सिर्फ वो antibody दिखती है इसका मतलब मेरा diagnosis 20% में मैं सिर्फ antibody इस्तमाल करूँ तो 15 दिन होने के बाद में भी मैं बोल नहीं पाऊंगा इसलिए ये diagnosis के लिए इस्तमाल नहीं होती है ये इस्तमाल होती है surveillance के परपस के लिए surveillance हैने क्या जैसे अगरवाल साब बारबार आपको ये बता रहे हैं कि हाट्सपोर्ट होते हैं अब ये हाट्सपोर्ट पर आपको अगर नजर रखना है तो यहां ये बढ़ते जा रहा है या कम होते जा रहा है ये अगर मुझे देखना है तो मैं ये antibody test periodically करके मैं जान सकता हूँ अब कुछ लोगों के मन में एक विचार आएगा कि क्या antibody test positive हो गई इसका मायना मुझे infection हुआ मुझे बाद में infection नहीं होगा ऐसे मैं मान सकता हूँ क्या तो हमको एक दूसरी चीज समझना है कोई भी विशार्णू के खिलाफ जब antibody तयार होती है हर विशार्णू उस विशार्णू के साथ बाद में अच्छे डंग से लड़ सकती है वो antibody ऐसे नहीं होता है उधार्ण के तवर पे देता हूँ मुझे अभी यहाँ हिंदी में क्या बोलते हैं मालूम नहीं वैरिसेला जोस्टर करके जो chicken pox जो होता है ना chicken pox की जो बीमारी होती है उसमें जो antibody एक बार तयार हो जाए तो इतने अच्छे दरजे की होती है इतनी अच्छी quality होती है कि जिन्दगी भर बाद में नए सीरे से ये chicken pox आपको कभी होता नहीं लेकिन उसी हिसाब से अगर आपने देखा तो science में का paradox देखो आपको HIV infection हुआ मेरे शेरीर में HIV antibody जिन्दगी बर दिखेगी लेकिन वो HIV के खिलाफ protect नहीं करती है तो antibody दिखे भी तो हम ये नहीं समझ सकते हैं कि इसका मायना मुझे हुआ ही नहीं है यह देखने मेरा immune response बहुत strong है अभी मुझे कभी होगा नहीं ये बोलना कठिन होता है कब तक कठिन होगा जब तक इसके उपर अच्छा संशोधन नहीं होता ये antibody कितनी अच्छे ढंकी है इसका पता नहीं चलता जब तक हम इसको इस्तमाल नहीं कर सकते हैं इस ढंक से ये क्यों बोल रहा हूँ हमने surveillance purpose के लिए इस्तमाल करना है trend देखने के लिए इस्तमाल करना है लेकिन इसको हम early diagnosis के हिसाब से हमने कभी इस्तमाल करना नहीं चाहिए अब दूसरी बड़ी बात कि हम जब ये antibody test के indication बोल रहे हैं कि ये surveillance में इस्तमाल करते हैं तो फिर एक बार हम याद करवा के देख लें कि ये RT-PCR जो है पहिली वाइरोलोजिक test हम किन-किन लोगों को दे रहे हैं अब अगर मैं आपको बोलूं फिर पुरानी याददास्त आपको दिलवा दूं कि ये जो test kit है ये जो test है किस-किस को offer होती है जो भी आईसे जगह से internationally आया है जिनको 14 दिन में वहाँ गया था जहां ये इसके ये बीमारी ज़्यादा फैली हुई थी उसको offer हो सकती है उसको अगर उसके लक्षन दिखाई दे तो लेकिन आज के तोर पे ये criteria relaxed है लेकिन कभी न कभी तो भी क्योंकि ये अभी तो lockdown चालो है international flights नहीं है कभी न कभी तो भी ऐसे होगा फिर हम खुल जाएं उस वक्त ये criteria फिर लगेगा इसलिए उसको अभी भी रखे है दूसरी बात हमको याद रखना है कि जो भी lab confirmed case का contact है उसको अगर कोई लक्षन दिखे तो उसको हम offer करते है तीसरी बात जो कोई healthcare worker होगा उसको अगर कोई लक्षन दिखे तो उसको भी ये test offer हम करते है चौती बात जब हम hot spot में रहने वाले लोगों को देखे उनमें अगर आपको सारे जग़ पे अगर हमने लोग देखे तो जहां भी हमको सारी की case दिखती है severe acute respiratory infection की जो एक लक्षन हो सकता है एक syndrome के वैसा एक complex होगा कि जिसमें ये COVID-19 के cases होगे तो हम सारी के हर रूग्ण को हर मरीज को हम ये test offer करते है इसमें भी कोई कमी किसी किसम की नहीं है और आखरी बात जो भी asymptomatic है high risk cases है उनके जो contacts है उनको हम पांचवे दिन के बाद में या 14 दिन के बाद में हम ये test भी offer करते हैं और सबसे बड़ी बात ये जो नए hotspot करके cluster खुल रहे हैं ये cluster के अंदर hotspot के list शायद सर ने आपको दी होगी वो list में जो जो भी जिले है उन जिलो में जिस किसी को influenza like illness हो याने बुखार, खासी और जुकाम ऐसे कोई illness अगर होगा तो उसको भी ये test offer की जाएगी अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ सबको बार-बार ऐसे लगता है कि शायद हम कम लोगों को test offer कर रहे होंगे इनको छोड़के और कोई criteria और जग़ पे इस्तमाल नहीं होता है कि जिसको हम कम याने हमारे यहां नहीं है बाहर कहीं कर रहे है ऐसा कोई criteria नहीं है एक चीज हमने एक करने की कोशिश की कि यह pooling करके sample को pool करके क्या हम test कर पाएंगे तो हमने देखा कि RT-PCR याने जो molecular test है वो molecular test का इस्तमाल करके हम pooling कर सकते है pool इसलिए कर सकते है क्योंकि उसकी कीमत कम हो जाएगी नतिजा वो ही मिलेगा यह कहा कर सकते है जहाँ जहाँ जो districts में infection नहीं है उस जगह पे आया है क्या यह अगर देखना है तो जिन जिलों में 2% से कम seropositivity rate है वहाँ 5 sample का pooling करके हम test कर सकते है अगर वो pool positive पाया गया तो हम यह 5 के 5 अगर test करे तो हमको उसमे economic benefit भी हम रख सकेंगे सारे लोगों की test करने की हमको ज़रूरत भी नहीं आएगी इसका माइना क्या हुआ कि आज जो हम test कर रहे हैं उसके criteria भी बाहर जैसे है वैसे है आज हमारा जो network है वो पूरा के पूरा network पूरे देश भर फैला हुआ है सिर्फ इंतजार किस बात का है हमारी जो capacity है वो capacity में जितने लोग चाहिए उतने लोगों का अगर मुझे test करना है तो लोगों ने जिनको लक्षन होंगे जो लोगों का contact आया होगा वो लोगों ने अपनी test करने के लिए आगे आना है पहले ही मैं बता चुका हूँ कि 3-4 दिन पहले हमारे पास 6 हपते test करने के उतना stock था आज हम ये बोल सकते है कि जैसे मैंने कल बताया आज तकरिवन 8 हपते तक हमको चिंता करने की जरुरत नहीं है हम लोगों की test कर सकते हैं सिर्फ rapid test जो है ये diagnosis के लिए नहीं है क्योंकि ये test आप आई तो सब लोग लिखना शुरू करेंगे लोग सोचेंगे मैं rapid test करवा लेता हूँ वो उसके लिए नहीं है diagnosis के लिए नहीं है ये epidemiologic purposes के लिए है Thank you I think in detail you have a lot के लिए नहीं है